जेसी कृष्ण जे मातजी की आज हम बनाएंगे गुवर फाली और हरेचने की सबजी एकदम सिंपल है टेश्ट्री और खाने में बहुत मज़ा आती है तुम दो रोटी खाती हो तो चार रोटी खाती हो इतना बड़िया बनेगा तो बनाने का तरीका शरू करते आके जो भी म बढ़ा दलना है आचियो है तक के एया घुन हमारा кंट गरम अलाई चुका है थोड जीरा थोड़ासी शोभाई थोड़ा सी स्वत सब मिला कि हमने आदी चम्मठ डाला है ज्यादा नहीं डालना है हमें सास में हम डाल देंगे यह थोड़ा फुटे इसलिए के बाद डालेंगे गुवार गुवार हमें तेल के अंदर ही पकाना है मित्रों आज की वीडियो आपको ज़रा से भी अच्छी लगे तो प्लीज एक लाइक कर देना अच्छे से जीरा राय वगेरा टाटक गया है रुवार डालने के बाद अच्छे मिला देनगे इसे बाद डालेंगे घरे तने साच में डालेंगे पुडासा नमख नमख डालेंगे गुवार दबी पकाना है पांच मेर तक हाँ एक गुवार को पकालेंगे और हमारी पकरी ये ताथ में हम आधा कमसे थोड़ा दही लिया ज्यादा कास्में नेच्ची डालेंगे आधी चमच तिकी वाली डालेंगे थोड़ासा नमख डालेंगे नमख पेलेंगे डाला इसे लिये एक चमच बरके घन्या दीर डालेंगे थोड़ी डालेंगे हल्दी काटे वाली थोड़ासा अच्च से मिला देंगे अपने खुवार वाली सब्ची बहुत खाई होगी लेकिन हमारे तरीके से एक बार बना के खाना ने पहले बबहता रहता है दो रोटी की जगा चार रोटी खाजाओगे बहुत ही बढ़िया बनती हो और सिंपल तरीका है बराने का और गर के मतलक से बन जाता है कोई गरम मतलका उप्योग हमें नहीं करना है देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है हमारी गुवार भी अच्छे से सखने आ गई है तम डालेंगे अध्रक नसन मिल्की के पेट गुवार पड़ी पक्स है इसके बाद ही हमें डालना या ब्रतना पहले से डालोगे तो तेर के अंदर बर जाएगा मतलम जल जाएगा अच्छे से मिला जेंगे बिलाजने के बाद दो मिल्क और पका लेंगे गुवार हमारी अच्छे से पड़ी है हरे चने और गुवार हम डाल देंगे मसाले वाला जरीन अच्छे से पाने डाल देंगे पाने डाल देंगे पाने डाल मिला देंगे हमारी सबजी तो दम आसानी से हरे चने और दुवार की तो रेडी हो चुकी है दस मिल्क तक हम कम आज पर पका लेंगे आप थोड़ा कम पकाना चाहो तो कम भी पका सकते हो कम पका उड़ी के जाद अच्छे लगे लिए यह थोड़ा ज्यादा पकाएंगे ग्रेवी इस्दम दहिवाली गट हो जाएगी तो रोपियों के साथ बहुत ही बढ़िया लगती है अब कम पकाना चाहो तो भी कम पका सकते हो यह से भी बहुत बढ़िया लगेगी लेकर देखें हमारी सब्जे बहुत ही बढ़िया बन के रेडी हो चुकिये ग्रेवी इस्दम गौर्प हो चुकिये तो कुछ डालना बाकी जहें क्या डालेंगे आपको दिखाएंगे देख करेंगी सब्जी को प्लेट के अंदर सब्जी गोजराती हो तो बाटनी के साथ ट्राए करना बहुत भाड़ा जाए गा करेंगा यह सब्जी बाटनी के रोटनी के साथ बहुत बढ़िया लगती है देखिए दम प्यारी प्यारी बहुती बड़िया सब्जी बनके रेड़ी हो चुकी है थोड़ा सारा जनिया से हम सजा देंगे हमारी सब्जी अच्छी लगी हो तो प्लीज एक लाइक करना दोस्तों के अंदर शेयर करना की बबबे दुस्तर मोली करसाओ लगी समया